जैहिन सात्यों स्वागत है आपका Self Study Classes विस समिजन यूटूब चैनल और दोस्तो एप में दोस्तो बहुत सारे स्टुडेंट को एप डाउनलोड नहीं करते बर रहा है या फिर कर भी लिया है तो कोर्च भी नहीं देख पा रहे हैं तो मैं आज उनको बता दूँ कि यह जो Self Study Classes इस प्रकार से जब आप Play Store से करते हैं तो यह आपका वेल जो है आईकन उसमें लगा हुआ है है ना तो इस प्रकार से Self Study Classes आपको सर्च करना है और ऐसे आईकन में आपको एप मिलने बाला है ठीक है तो दोस्तो हम देखें कि Play Store में आपको इस प्रकार से देखेगा यह Self Study Classes ठीक है यह Play Store में आपको Self Study Classes का एप देखने बाला है ठीक है यह image उसमें डली है यह icon यह logo उसमें डला है ठीक है अब दोस्तों इसको install करना है यहाँ से आप install करेंगे ठीके अब install करेंगे तो बहाँ पर आपको number मांगेगा Gmail number मांगेगा तो आपको OTP आएगा तो आप register करके आगे बढ़ेंगे हिंदी की funny trick लेकर के फिर से आ गए है रोज साड़े 9 वजे आपकी funny trick वीडियो होता है हिंदी साहित है ना हिंदी साहित को हम पढ़ते हैं महतपूर्ण रचना यह महतपूर्ण प्रश्णों को trick के माध्यम से याद करने का प्रयास करते हैं आप नेट एक्जाम की तैयारी कर रहे हैं JRF, PGT, TGT या फिर किसी भी प्रदेश की TET एक्जाम की तैयारी कर रहे हैं और उसमें हिंदी साहित पूचा जाता है तो यह वीडियो दोस्तो आपके लिए है चैनल को सब्सकाइब जरूर करेंगे आपको सिर्फ वीडियो देखना है कुछ भी कर नहीं करना है सारी की सारी जोग जितने भी प्रशन लेकर कर आएंगे सारी की सारी याद हो जाएंगे अब आपको दोस्तो 2 सेकंड दिये जाते हैं और प्रशन का उत्तर बताना है कि स्री संपरदाई की स्थापना किस ने की थी जी हाँ दोस्तों दो सिकंड में आप अपने उत्तर का चैन करें जब तक मैं आपको बता देता हूँ कि पुष्टी मार की प्रबर्ता कौन थे बल्लबाचार है ना सरहपा की एक रचना है दोहा कोस ठीक है है ना सभी को पता है दोहा कोस है सरहपा की रचना और आपका उत्तर हो जाता है स्री संपर्दाई की क्या हो जाता है रामा नुज करते हैं सिरी राम तो स्री संपर्दाय के साथ हमने राम जोड़ दिया तो स्री संपर्दाय के कौन होंगे रामा नुजाचार स्री राम है ना तो रामा नुजाचार स्री संपर्दाय के रामा नुजाचार ठीके बिसिस्ट्य अदोयतवाद के रामा नुजाचार ठीके बैस्णाओ आचार थे, इन्होंने बैस्णाओ धर्म का, क्या किया, पर चार पर सार किया, रामा नुज़ा चार ने, ठीके, यह चीज़ याद रखनी है, दोस्तों आपको बताना है, प्रबंद चिंतामणी के रचनाकार कौन है, प्रबंद चिंतामणी, तो दो सेकेंड में आप अपने उत्तर का चैन करेंगे, और आपका बिल्कुश सही आंसर क्या हो जाएगा, मेरू तुंग, मेरू तुंग, प्रबंद चिंतामणी के रचनाकार कौन है, मेरू तुंग है, और दोस्तों, आपको पता है, कि हमारे देश में विविन प्रकार के मेरू, यानि प्रबत सिकर हैं ना हमने विविन प्रकार के, तो हमें क्या करना है, प्रबत सिकरों का, मेरू का क्या करना है, प्रबंद करना है, तो मेरू की हमें चिंता करनी पड़ेगी, जैसे हमारे लद्दाक का पठार है, लद्दाक के पठार में मेरू हैं, और उनकी हमें चिंता करन करना है में और उनका प्रबंद करना है तो प्रबंद चिंतावणी के रचना कर कोन होगे मेरूतुंग ठीक है याद रखेंगे आ नम्मर आपका बिल्को सही है रोड़ा कभी की एक रचना है कौन्सी राउल बेल Turkish was ठीक है तो इसको याद रख लेना है रावल वेल की रोड़ा कभी की रावल वेल सिलांकित किर्थी माने जाती है ठीक है अंगला देखते हैं दोस्तों अंगला जो अपना प्रसन है वो क्या है उसको देखते हैं प्रतिविराज रासो की रचना बिधान में सरवादिक बिबादा इस पद पक्ष कौन सा है दो सेकंड में आप अपने उत्तर के चेन करेंगे और आपको पता है कि प्रतिविराज रासो चंद्रबरदाई जी का महा काब है प्रतिविराज रासो हिंदी का प्रतम महा कब है चंदरबरदाई हिंदी के प्रतम महा कभी है चंदरबरदाई प्रतिविराज रासो में 69 सर्ग है ठीक है इसमें जो सर्ग है सर्ग को क्या कहा जाता है समय कहा जाता है ये चीज़ आपको पता है आदी काल में अगर पूछा ज दुआनों ने अलग-अलग मत प्रिगट किये हैं, यहां पर पूचा है कि सरवाद एक बिबादा इस पत्पक्ष कौन सा है, तो आपका सही उत्तर क्या हो जाएगा, इसकी एतिहा सिक्ता, और आपको पता है दोस्तों कि प्रतिवी की एतिहा सिक्ता पर भी बिबाद है, कोई क कहता है, बिग्यान कहता है कि बिग बैंग से दांद के द्वारा प्रतिवी एक क्या थी, आग का गोला थी, पिंड थी, उसके फटने से बिबिन ने ग्रह बने प्रतिवी का निर्माड हुआ, तो प्रतिवी की एतिहा सिक्ता पर क्या है, बिबाद है, तो प्रतिवी राज अंगला कोश्चन बताना दोस्तो बीसल दिवराशो का काब रूप क्या है सबसे पहले तो यह पात होनी पता होनी चाहिए कि जो बीसल दिवराशो काब है वो किसका है? नरपती नाल का है ठीक है अब इसके काब रूप क्या है? दो सेकंड में आपको बताना है दोस्तो तो आपको पता है न दोस्तो कि यहाँ पर क्या आ रहा है देव और बीस तो बीस देव आपने पता होगा हम बीसों देव के गीत गाते हैं बीसों देव बोले हनुमान जी की भी पूजा कर लो राम की भी कर लो स्रीकर्ष्न भी कर लो है ना मस्जिद में भी चले जाओ बीसों देवों की हम क्या करते हैं पूजा करते हैं करते की नहीं करते तो पूजा करते हैं और गीत गाते हैं गीत गाते हैं तो बीसल देव रासो जो है दोस्तो आपको पता है ये अजमिर के सासक के सम्मंदित है ठीक है अजमिर के सासक ते बिग्रह राज बिग्रह राज इसके नायक है ये भी याद रखने ना है बीसल दिवरास के नायक कौन है अगर पूछा जाए तो बिग्रह राज है और इस रंगारेक रचना मानी ज क्या करते हैं पंडलों क्या करते हैं अपनी भबूती अबूति लगाई मु hopeful में है न सब जगह पढ़े आप भगवान के पहुंच गयाए और यृजल्या विजव रेकिन के कहा जाएगा भभूति से बहुति लगा लो है और मेंおお ़िए पुस्पदंत को क्योंकि हम भभूती अभूती लगा कर कहा पहुंचे पुस्पचडाने पहुंचे तो पुस्पदंत जी आपको पता होगा दोस्तों यह अपने आपको क्या मानते थे अभिमान मेरू मानते थे इन्होंने अपने आपको अभिमान मेरू की उपादी दी थी इ किसने माना है तो वो माना है किसने राम कुमार बर्मा ने ये चीज भी आपको याद रखनी है ठीक है राम कुमार बर्मा और सरहपा की बारे में तो मैंने आपको बताया था कि सरहपा की जो रचना है एक कौनसी है दोहा को से है ना सरहपा मैंने आपको कई बार बताया है कि आ कोई बाला दोहा आता मुझे तो है ना तो सर दोहा सुनाओ तो दोहा को सरहपा सर से है ना और राम सेंग की कौन सी है पाहुड दोहा ठीक है तो याद रखना है अंगला बताना ध्यान मंजरी की रचेता कौन है दोस्तों ध्यान मंजरी की रचेता बताना अग्रदास है नाव कहीं नहीं जाना चाहिए सिर्फ पड़ाई पर जाना चाहिए वीडियो पर जाना चाहिए अग्र आपको आपका ध्यान नहीं जाना चाहिए तो ध्यान मंजरी के रचेता कौन होंगे क्योंकि ध्यान कहानी जाना चाहिए अग्र तो अग्रदास नावादास के गुरू कभी-कभी पूँचा जाता है तो अग्रदास कुम्बन दास के गुरू पूँचे जाते हैं तो बल्लबाचार सुर्दास जी के गुरू पूँचे जाते हैं तो बल्लबाचार इनको याद रखेंगे नावादास के गुरू अग्रदास कौन हो सकते हैं मैंने ये चित्र क्यों दिया है इसलिए दिया है कि हनुमान जी अपना सीना हिर्दय फाड़ कर देखा रहे हैं और बोले कि मेरे हिर्दय में देख लो सीता और राम ब्राजमान रहते हैं मेरे हिर्दाय को फाड़ कर देख लो सीता और राम राजमार रहते हैं तो हनुमान नाटक के रचेता कौन होंगे हिर्दाय राम क्योंकि हनुमान के हिर्दाय में कौन होते हैं राम होते हैं हिर्दाय राम तो आनम्मर आपका बिलकुत सही हो जाएगा अब कभी भी आपसे को औने बरबी रामाएट चार वब defending हैं चार में सेचेन करना दो सेकंड आपको दिए जाते हैं और एक चीज बताना दोस्तो कि जब तुलिसी रास ने रामायड लिखी तो एक चीज बताना कि रामायड पराधार इतन्यों ने रामायड नहीं पढ़ी होगी क्या इसको हम कोई भी चीज पांच लाइन लिख देते हैं पांच लाइन अगर कोई अच्छी सी पंक्तियां लिख दी कभीता लिख दी तो हम बार बार पढ़ते रहते उसी को तो तुल्सी दास ने इतना बड़ा महा काब लखा ये बार बार नहीं पढ़ेंगे पढ़ेंगे ना बार बार तो बार बार पढ़े तो बरबे रामाण बरबे से बार बार बरबे रामाण की रचेता कौन होंगे बोले तुल्सी दास होंगे क्योंकि इन्होंने काई की रामचरेत मानस की रचेता इन्होंने रचना की रामायन की रचना की हैना तो इनोंने बार-बार पड़ी इसलिए बरवे रामायन याद रखना तुल्शीदास जी राम कापड़ारा की पता है आपको स्रेश्ठ कभी मान जाती हैं हैना जान की मंगल बरवे रामायन और भी बहुत सारी इनकी रचना है रामशरित मानस ठीक है बिनय पत्रिका कश्न गीता वली इस सारी की सारी रचना याद करना है तुलशिदास जी की रिक्से में आपको याद करवाएंगे एक बाद हैना अग्रदास की हमने पढ़ी थी कौनसी ध्यान मंजरी पढ़ ली थी और अग पूछी है पूछी जाती है रामायन महानाटक कौनसी है रामायन महानाटक हम बोल देते ना कि रामायन हमारी क्या है प्राण है रामायन हमारी प्राण है तो रामायन महानाटक की रचिता कौन होंगे प्राण चंद चोहान और पुस्पदंत की बारे में तो आपको पता दि ठीक है और पुस्पिदंत जो हैं बहुत ही इन्होंने अपने आपको क्या कहा था अभिमान मेरू कहा था तो ये चीज भी आपको याद करनी है और बरबे बार बार रामान किसने पड़ी थी तुलची दास ने तो बरबे रामान के तुलची दास हो जाएंगी ठीक है हंस जबाहर की रचिता बचाना है दो तो हंस जबाहर यहाँ पर जबाहर हीरा जबाहरात लखे हैं यहाँ पर और आप कहीं गए हो काम करने और यहाँ से आपके हंस जबाहर क्या हो गए गोल हो गए जबाहर गोल हो गए आपने पूछा कि जबाहर कहा गए तो बोले हंस जबा जबाहर खाए गया तो कसम से तो कासिम साह हंस क्या खा गया जबाहर खा गया तो कासिम साह की हंस जबाहर है ना नूर मुहम्मद की अनुराग मासुरी है ना सेक नभी की ज्यान दीप उस्मान की चित्रावली आपको रचना याद करना है ठीक है याद करवा देंगे सीताइन क और दो सेकंड आपको बताना है और ये भी बता देना है कि सीता जी किसकी प्रिया थी राम की प्रिया थी और उनकी सरण में रहती थी बोले हमें आपकी सरण मिल जाए इस से अच्छा और कुछ नहीं हो सकता मेरे लिए तो सीता यन किसकी रचना होगी राम प्रिया राम की प्रिया कौन थी सीता यन है ना सीता जी थी इसलिए सीता यन राम प्रिया सरण दास की रचना है सीता यन कभी नहीं भूलोगे अब आप है ना इस प्रकार से याद करना है है ना तो बताना है दोस्तों भक्ति आंदोलन को इसायत की देन किसने कहा है इसायत आप समझते हो इस बोल दो आपको इसको इस बोल दो की इस की देन इस मतलब इस्वर की देन है वो तो भक्ती तो आप लोग बोलते हैं आपने कई लोगों के मुह से सुनी होगी कि हम तो इस्वर के क्या है संतान है, हम तो इस्वर के सन हैं, हम तो इस्वर के पुत्र हैं, है ना, तो आपको जो भक्ती मिलेगी, वो कहां से मिलेगी, इस्वर से ही मिलेगी, कि नहीं मिलेगी, मिलेगी, जब आप इस्वर के सन हो, तो भक्ती भी आपको इस्वर से ही मिलेगी, तो भक्ती आंदुलन को इसायत की देन किस ने माना है इस ने ही देन इस ने ही दिया है तो कौन मानेंगे उनके सन मानेंगे वहना किसके इस्वर के सन इस्वर के सन ने भक्ति आंदुलन को इस की देन मानी है तो सन यानी गिरियर सन याद रख लेना है सबी लोग और आपको पता है कि जनता की चित्वर्तियों की निरासा की भावना से रामचंदर सुकले ने माना है हजारी परसाद दुवेदी ने क्या माना कि ये तो स्वभावेक होना ही था है ना और आकर मुस्लिम आकरमन भी ना हुए होते रामचन सुक्र ने कहा था कि मुस्तलिम आक्रमन के कारण जनता की चित्विर्ती से भक्ति आंदुलर्ण का उदय हुआ है ना हजारी परसाद दुवेदी ने इसका स्वभावेक माना है कि ये तो स्वभावेक रूप से इसका उदय हो ना ही था इस परकार से आपको याद रखना है अंगला बताना है दोस्तो भक्ति काल को स्वण योग किस ने कहा है स्वण काल यहाँ पर स्वण काल और स्वण योग आपको देखना है दोस्तो ठीक है स्वण काल किस ने कहा है तो आपका राइट अंसर क्या हो जाएगा काल की बात जब काल की तरह लगता है और खुद का स्वर्ण हमें सुन्दर लगता है है ना खुद का स्वर्ण हमें स्वर्ण योग लगने लगता है सुन्दर लगने लगता है लेकिन गेरों का स्वर्ण हमें काल की तरह लगता है तो याद रखना इधर से दोस्तों स्वर्ण काल कहा गिरियर होगा काल काल होगा जो तो काल की तरह देखेंगे गेरों के स्वरण को ठीक है हजारी प्रसाद दुवेदी ने भक्ति काल को लोक जागरन कहा क्या कहा लोक जागरन इसको भी आपको याद रखना है और दोस्तों रामचंद्र सुखले ने क्या कहा इन्होंने भक्ति काल कहा ठ राम चंद्र सुकले ने तो यह सारी जानकारी आपको याद रखनी है और कभी आप से पूचा जाए स्वर्ण योग किस ने कहा और ओफ्सन में स्याम सुंदर ना हो तो गरियर्शन लगा देना ठीक है याद रखना अंगला बताना दोस्तो आलबार सब्द का अर्थ क्या होता है आपको पता है कि आलबार भक्तों की संक्या कितनी मानी गई बारा हमने कैसे याद किया था यहाँ पर दिया है बारा यहाँ पर क्या दिया बार तो बार से वारा आलबार भक्तों की संक्या कितनी है बारा ठीक है अब आलबार सब्द का अर्थ बताना है दोस्तों क्या होत आप आलवार टिर्की वीडियो देखते हो और मगन हो जाते हो तो आलवार सब्दकार्थ क्या होता है मगन होना है ना बोलिस्तर में तो आलवार आपका टिर्की वीडियो देखता हूं और मगन हो जाता हूं है ना तो मगन होना आलवार कार्थ होता है उलारवार भक्तों की सं थम रचना के से माना हैं सूपी काबधारा की बहुत ही बढ़िया प्रस्ण हैं दोस्तों यहां से आपके बहुत सारी प्रस्ण कवर होने वाले हैं अब आपको वताना है कि हजारी परसाद दुबेदी ने वताना है तो चार वेकल्पें दो सेकेंड में आप अपने उत्तर के प्रशेन करेंगे तो एक क्रम से दिया है बिलकुल दोस्तो है ना हजारी प्रशाद दुवेदी ने जो माना है वो इस्वर दास्कृत सत्य बती कथा और मैंने आपको याद करवाया था कि इस्वर की कथा सत्य होती है और इस कथा को हम एक बार नहीं कितने बार पढ़ेंगे ह कि से मांनेंगे यीश वर्धाकर इस्टवर्ध करत सत्त बुस्वर्ध करत हन्सा वली पूछा जाता है दोस्तों राम चंदर सुक्रण ने शूपि कापधारा की प्रतम रचना किसे माना है तो मिरगाबती को माना है और प्रतम कभी माना है कुतुबन को तो ये चीज़ आपको याद रखनी है जिसका रचना काल क्या है पंदरा सो तीन है अब एक करम बद्द में अगर कभी पूचा जाए, तो पहले हस लिया करो, पहले हसो, फिर चांद को देखो, पहले हसो, फिर चांद को देखो, फिर सत्त कथा सुनो, और फिर क्या हो जाएगा आप, है ना, म्रग को देखो, इस परकार से याद करना है, कि पहले हसो, फिर चांद को देखो, सत्त वती क था और मरगावती ठीक है इस प्रकार से मैं आपको जो आपकी करम बद्ध है ना दोस्तों वो इसी प्रकार से याद करवा देंगे करम बद्ध वाले जो आपकी रचना है जो आपके कभी कभी हैं उनको करवाएंगे दिक्कत नहीं करना है छिताई बारता की रचनाकार कौन है कथा सुनाती है और बोलती है कि आप नारायन जी की कथा सुना करो है ना आपका क्या हो जाएगा अच्छा होगा आप एक्जाम में पास हो जाओगे तो छिताई से आ रहा है ताई और ताई किसकी कथा सुनाती है नारायन जी की है ना तो नारायन नारायन वो नारायन की कथा सुनाती है ताई तो छेताई बारता की रचना कार कौन होगी नारायन दास ठीक है सत्य बती कथा ईस्वर दास की है तुलशी दास की हमने पढ़ लिए थी राम्स रित मानस हैना 1544 इसका रचना काल माना जाता है और अग्र दास की रचना हमने पढ़ी थी कौन सी ध्यान मंजरी ध्यान मंजरी आपको याद रहना है ठीके अगला बताना दो तो रामायन की रचना कार कौन होगे है फेस नहीं हêm तो परान चंद चौहान है ना रामयर हमारी क्या है परान तो पराने चंद चौहान स्व एल्टी ग्रेड जी की हैं गोकुल दास की बात करें तो 252 वैस्णाओं की बारता और 84 वैस्णाओं की बारता एक गोकुल दास की रचना है है ना इनको भी आपको याद रखना है दोस्तो आंगे पूचा जाता है स्याम सगाई की रचनाकार कौन है स्याम सगाई और दोस्तो जल्दी से बताना हैं स्याम जी के जो बाबा थे वो कौन थे नंद बाबा आप लोग बोलतें नंद बाबा ने बोला कि स्याम अब क्या हो गए बड़े हो गए हैं अब इनकी क्या कर दी जाए सगाई कर दी जाए किसने सोचा नंद बाबा ने तो नंद बाबा ने स्याम की सगाई किसने की नंद बाबा ने तो नंद दास, स्याम सगाई की रचना कर को नोंगे, नंद दास, नंद दास की जोस्तों क्या है, भंबर गीत भी है, भंबर गीत है ना, और रूप मंजरी है, अनेकार्थ मंजरी भी इनी की है, ठीक है, बहुत सारी हैं नंद दास की रचनाय में आपको बहुत याद हो गई होगी कि नंद ने सोचा अब स्याम की सगाई कर दी जाए ठीक है मलेक मुहमाद जायसी सूफी काब धारा की प्रतम महा कभी मान जाते हैं दोस्तों और इनकी जो महा काब है वो कौन सा है पदमाबत है हजारी परसाद दुवेदी की अगर बात करें तो हजारी पर चुकल जी का हिंदी साहित का इतियास है ना इनको तो याद करेंगे तुल्ची दास को काली काल का जो बालमी की कहा है वो किसने कहा है बालमी की बताना है दोस्तों काली काल का बालमी की किसने कहा है तो आपको पता है दोस्तों कि हम बोलते हैं काल आ गया काल आ गया काल आ ग देखते हो, कि यह बगवान काल आ जाता, मुझे तो उठा लेता, है ना, तो काल कहा से आएगा, नब से आएगा, तो कली काल, कली काल का बालमी की किसे कहा जाएगा, किसने कहा है, तो नावा दास ने, नब से आएगा काल, है ना, तो कली काल का बालमी की नावा दास ने कहा है किसे तुलसी दास को ठीक है याद करना है अंगला देख लेते हैं दोस्तों तुलसी दास को चलता फिरता तुलसी तरू किसने कहा है तुलसी तरू और तुलसी तरू की बात हो रही है दोस्तों पौधे की बात हो रही है है ना और इसलिए इन्हें तुलसी तरू कहा गया कि त तुलसी इतना पवित्र पौधा माना जाता है और आपको पता है कि 24 गंटे आपको oxygen प्रदान करता है दिन रात oxygen प्रदान करता है तुलसी और people के ब्रक्ष है ना बहुत ही पवित्र माना जाता है और तुलसी के जैसी सरस्वती थी किसमें तुलसी तरू और तुलसी दास इस तो ये मधू सूधन ने कहा है ठीक है किसने मधू सूधन ने और मधू मतलब होता है बहुरा तो बहुरा किसके पास जाएगा तरू के पास तो जाएगा है ना तो मधू तरू के पास जाएगा इसलिए मधू सूधन सरस्वती ने तुलशी दास को चलता फिरता तुलशी कई बार पूछा गया है अंगला बताना भक्तमाल की टीका कार कौन मान जाते हैं भक्तमाल की टीका कार प्रिया दास हैं अग्र दास हैं हैं तो आपको बताना है दोस्तो भक्तमाल रचना है किसकी नाभा दास की लेकिन भक्तमाल की कौन बताना है टीका कार बताना है और मैं आ अक्तमाल के टीका कार कौन होंगे प्रियादास कौन होंगे प्रियादास होंगे तो आनम्मर आपको याद रख लेना क्योंकि भक्त भगवान की प्रिये होते हैं तो प्रियादास ठीक है अग्रदास की तो हमने पड़ी ही थी कि अग्रदास की ध्यानमंदरी हैमचंद्र अप भी आपको याद रखना है ठीक है अब दोस्तों आपको एक चेलेंज प्रस्ण दिया जाता है कि बिने पत्रिका की भासा क्या है आपको कमेंट में इसका उत्तर बताना है बिने पत्रिका की भासा क्या है अब दी भोजपूरी ब्रज या फिर मैतली तो इसकी भासा आपको बत हमने कैसे इसको याद किया था कि हमें जो हम पुस्तक पढ़ते हैं जो हम जिस्तर में पढ़ते हैं सब से पहले प्रष्ट पर हमें चित्र बनाना है किसका भगभती का भगभती का बनाओगे तो आपका कल्यान जरूर होगा इस प्रकार से हमने दोस्तो हिंदी साहित की निरंतर रोज अपनी किलास चलती है सुबह 9 बज के 30 मिनिट पर हैना जिसमें हम तिर्की में तिर्की बे में समझते हैं साम को रात 3 9 बजे भी आपका टेस्ट होता है हैना बिस्तरे तद्यन करते हैं टेस्ट होते हैं तो हिंदी साहित की दो किलासे आपकी चलती है सुबह 9 बजे और रात 3 9 बजे ठीक है तो इन जरूर देखें इनको हिंदी ब्याक्रण की आपकी 8 बजे किलास होती है तो उसको देखें वीडियो को लाइक करें जो भी अभी टेलिग्राम ग्रूप से नहीं जुड़े वो टेलिग्राम से जुड़ जाएं टेलिग्राम से जुड़ने के लिए आपको सर्च करना है टेलिग्राम पर IAS study trick और जोईन हो जाना है ठीक है और दोस्तो वाटस अप नमबर वाटस अप ग्रूप है अपना 9098609291 यह वाटस अप नमबर है यह वाटस अप ग्रूप में आपको जुड़ सकते हैं इस पर मैसेज करेंगे तो वाटस अप ग्रूप की आपको लिंक मिल जाएगी तो आप वाटस अप ग्रूप से जुड लगा कमेंट के माध्यन से अवस्त बताना है और सेयर जरूर करना है लाइक तो सभी लोग करेंगे जैहिन दोस्तों बहुत सारी स्टुडेंट को एप डाउनलोड नहीं करते बर रहा है या फिर कर भी लिया है तो कोट्स भी नहीं देख पा रहे हैं तो मैं आज उनको बता द ठीक है तो दोस्तों हम देखें कि पिले स्टूर में आपको इस प्रकार से देखेगा यह सेल्प स्टडी किलासिस ठीक है यह पिले स्टूर में आपको सेल्प स्टडी किलासिस का एप दिखने बाला है ठीक है यह इमेज उसमें डली है यह आईकन यह लोगो उसमें डला है ठीके अब दोस्तों इसको install करना है यहां से आप install करेंगे ठीके अब install करेंगे तो बहां पर आपको number मांगेगा Gmail number मांगेगा तो आपको OTP आएगा तो आप register करके आगे बढ़ेंगे